करते हैं खास तौर से ये जो सावन है ये बहुत विशेश हैं लेकिन उससे पहले ये जान दिजे जैंदि कि कहीं यह सावन सूरे की संकरांती से प्रारण होताय। यानि मास सोला 17 तारीक टीक से प्रा Hem हो चुका है और यदि हम मत करे स्काинки सेट हैं टो ये सभी अठॉत हैं और यह सावन बहुत विशेश हैं विलक्ट्रण एन को उनके लिए जिन को विवाकी समझ्याय या वेवाहिक जीवन की समझ्याय अगे सावन की बात ही करता हूं और उसमें मैं आपको दो तीन बड़ी विशेश बाते बताना चाहता हूँ सावन इतना महत्पून क्यों है बारिश होती है केवल इसलिए महत्पून है शिवजी का सावन से क्या संबंद है सावन में कुछ चीजें बिलकुल नहीं खाई जाती है क्या मतलब है सबसे पहले शिवजी और सावन का संबंद में आपको बताता हूँ देखे शिवजी के बारे में बहुत सारी भ्रांतिया उड़ गई है या उड़ाई जा रही है मुझे नहीं पता लेकिन ये गलत है कि शिवजी बहुत सारा नशा करते थे और सावन में रोजाना भांग खाते थे शिवजी का तो पता नहीं लोगों ने भांग खानी शुरू कर दी और मैं उनसे एक चोटा सा प्रुशन पूसता हूँ कि यदि आप नशा करने में शिवजी का साथ दे रहे हैं या शिवजी से उधारण प्रेणा ले रहे हैं तो शिवजी ने तो जहर भी पिया था आपिला वो कोई नहीं पियेगा क्योंकि हम शिवजी का नाम लेकर केवल अपने नशे को जस्टिफाई करना चाहते हैं उन्होंने गले में रोक लिया था लेकिन उनका शरीर तपता चला जा रहा था और इसलिए इदर ने चम के बारिश करी जिससे शिवजी के शरीर को थंड़क पहुचा सके यह पौरानिक कारण है और हर वो चीज जिसका उप्योग अब नहीं करना एक महीने तक वह शिवजी को अर्पित कर देते हैं वो जहर है जैसे धतूरा जैसे भंग जैसे घास फूस और यहां तक दूद भी अब सावन के महीने में इसी लिए कोई मंगल कारे नहीं होता है गेट तूगेदर नहीं होती थी आज यह दूपी चीजे बदल चुकी है लाइट है फर्ष है लेकिन यह जो सिस्टम्स हैं कोई आज के बनाएवे तो हैं नहीं हजारों साल पुराने सिस्टम्स हैं और उस वक्त क्या होता था जमीन में से किड़े निकलने लगते थे बारिश भर जाती थी तो बिलों में से सांप निकलने लगते थे और आप देखें शिवजी का इनी सब चीजों से संबन्द है जहां विश है वह चीज शिवजी के पास जाकर रख दी जाती है कि हमें इनसे बचाना और अब हम इसका सिवन नहीं करेंगे इसलिए वो पशू जो जंगल में जाकर चरते हैं वो गौमाता जो जंगल में जाकर चरती हैं और घास खाती हैं तो उस घास के साथ साथ कुछ कीड़े उनके पिट में चले जाते हैं इसलिए सावन के महिले में तब दूद शिवजी को अर्पित कर दिया जाता था पिया न सावन के महीने में शिवजी की लगतार इस्तुती साधना करने से विवा होता है और यह किवल लड़कियों के लिए नहीं है लड़के भी कर सकते हैं ओम नमस्षिवाई या महामरतुञ्यका जब्त या रुद्रविशेक यह कीजिए सावन में और अभीष्ट फलों की प्राप कर देना मैं उनसे निवेदन करता हूं कोई बहुत विशेश मजबूर यह ठीक है अन्यता स्विम बैठिये और बिल्कुल ध्यानस्त होकर एकाग्रचत होकर रुद्रविशेक कीजिए या महामरतुञ्यका पाठ कीजिए या महामरतुञ्यका अनुष्ठान कीजिए यह गुरू पूर्णिमा होती है यानि गुरू घूमते फिरते अपने आश्रम में या अपने जाओं में पदार गए यहा अपने महिना भक्ति का महिना है कुछ और काम है नहीं कहीं और जाना नहीं यह दुपी आज युग बदल चुका है लेकिन सावन का महिना भक्ति का महिना है कोई एक धर्म शास्त्र ले लीजिए और उसका अध्यन करना शुरू कर दीजिए तब सावन को सही तरीक से आप मना या उम्र उद्राई नम्हा का जब भी कर लिजे रोजाना अब आप यह मान के चलिए कि मुझे एक हजार माल आए शिव जी के नाम की नाम कोई भी हो शिव जी के नाम की प्रहबी है और देखेगा बड़े-बड़े दुख संकट से आप बाहर आएंगे यह महीना है धार्म सा कोचन श्रुण करने हैं धर्म शास्त्र श्रुण करने हैं और अपनी जीवन को सकरात्मकती देनी है उसको नई उचाईयों तक ले जाने के लिए शक्त यजित करनी है यह महीना इसलिए होता है महीने में अपने बच्चों को पालक मत खिलाईए अब पालक नहीं खाया है कि रात में यदी बच्चे बाहर जा रहे हैं तो पूरी बाजू के कपड़े जरूर पहने क्योंकि इसमें कीट पतंगे निकलते हैं और वह बच्चों को काच सकते हैं सावन की एक और आपको खास बात बताता हूं बच्चियों के पॉइंट अव्यू से जिनका विभाण नहीं हो रहा है यदी वह पृतिदन चंदन, हल्दी, केसा यहें दूध में मिला लें और उसमें तिल के पांच दाने काले तिल के पांच दाने डालें और ओम नमस्षुआय कहते हुए शुवजी का प्रते दिन अभिशेक किया करें सुमवार को कठोर उपवास और लंबा जाप, जाप के बिना कोई फायदा नहीं, उपवास रखने का मतलब यह नहीं बस भूखे रह लिए या कुछ और जीज़े खाली, उपवास धंक से होना चाहिए, यदि वह करेंगे तो इस बार के जो सावन हैं उनमें, उनकी सुनव और कुछ विशेश कारे आपको अवश्र करने हैं, सबसे पहले आपको निखाता हूं कि आपको और आपके परिवार को अब क्या नहीं खाना है पूरे सावन तक, नोट कीजिए, सबसे पहले अब दही का सेवन नहीं करेंगे, सावन के महिने में दही का सेवन नहीं किया जा सावन के महीने में च्छाच भी नहीं पिया जा सकता हां कभी बहुत मन कर गया तो दिन में थोड़ा सा च्छाच ले लीजेगा लेकिन उसमें जरा सी हींग और अजवाइन का चौका जरूर लगा लीजेगा अन्य था ये नुकसान करेगा इसे ना दे तो जादा अच्छा रह करती हैं अब उसका सेवन एक महीने तक बिल्कुल नहीं करना है और लिखिए सावन के महीने में तर्बूज खरबूजा नहीं खाना आप कहेंगे तो होता ही आज कल सब मिलने लगा है मौसम कुछ भी हो हर मौसम का फल और सबजी मिल जाती है पदा नहीं कहां कहां से दुनि कवर सिस्टम भी करता लिए बसावन नहीं करते हैं कर नहीं करता है और अप सावन ने पूजा कैसे करनी है और किन किन चीजों का विषेश प्रयोग करके विषेश पूजाएं करनी है ये मैं आप को बिटा रहा हूं, लेकिन उस से पहले धनल मकर पुम्षर मीन राषिक बेल पत्र चुड़ाते हैं और कैसा जिसमें तीन स्वस्त पत्तियां हो यानि कटी-फटी पत्तियां ना हो वो बेल पत्र उनको अर्पित किया जाता है क्यों यह नहीं तो भी इसकी अपनी कथाएं हैं पराणिक कथाएं लेकिन मैं आपको दूसरी और लेकर जाना चाहता हू बेल पत्र इस बात का संकेत है कि यह बेहत पवित्र पौधा है यह बेहत पवित्र पेर है इसका फल इसके पत्ते इसकी चाल यह सब वात पित कफ को दुरस्त रखते हैं इसलिए बेल पत्र भगवान mentorship को अरपित किया जाता है कि आपके शरीड में वात पित कफ डिस्टर्ब हो गया होगा गर्मी आपके शरीड में भर चुकी है इसलिए आप इसका सेवन करें और इसका सेवन मनुष श्वय करता है तो सावन के महीने में पेट में होने वाली खर और हम भुजा में इसी से आजकल दूर होते चले जा रहें, बहुत सारी दर्दर की चीजे तो आ गही हैं, लेकिन भाव गायब हो रहा है, एक आगरता गायब हो रही है, और वदस्पती जा तो गायब ही हो रही है, या अगर हम उसका उपयोग कर भी रहें तो उसका महत तो न वह रहें से जानना चाहती हैं, जिससे उनकी मिर्ति ना हो, और बाबा को मजबूर कर देती हैं, बाबा फिर उनसे कहते हैं कि चलो, एक ऐसे स्थान पे मैं आपको लेके चलू, जहां पर हमारी आपकी बाते कोई और मनुष्र ना सुन सके, धर्दी की कोई और जाती उसको स सुनना सके, इसलिए वह अमरनात जाते हैं, लेकिन वहां होता क्या है, जब बाबा उनको आगम निगम समझा रहे होते हैं, मिर्ति का और जीवन का रह से समझा रहे होते हैं, तो मापार्वती सो जाती हैं, लेकिन वह गुफा बहुत महत्पूर हो गई, और इसलिए लोग उस गुफा में जाकर वहां को प्रणाम करते हैं, क्योंकि वहां बाबा और मापार्वती कभी बैठे थे और उन्होंने जीवन मिर्त्य के रह से की वहां चर्चा की थी, नोट कीजिए कि जो शिवजी का अभिशेक करना है, वो कैसे करना है, आप रुद्रभी शेक यदी सा किया जाएगा, यदि स्वास्त की कोई बहुत विशेक समस्या हो, तो गन्ने के रस से अभिशेक करना बहुत शिरेकर रहता है, और यदि धन कर्ज की कोई बड़ी दिक्कत हो, तो कच्ची लसी से अभिशेक करना बड़ा शिरेकर रहता है, पंचा म्रत से अभिशेक करने से इस्तुरियों के लिए खास्त और से विवाहर विवाहिक जीवन में सुक्की प्राप्ति होती है शिवजी का जो जल से अभिशेक हो उसमें काले तिल अवश्य डाल दीजेगा तुलसा का प्रियोग नहीं होता है शंक का प्रियोग भी नहीं होता है और अभिशेक यदि ताबे के बरतन से करेंगे खास्तोर से जलक अभिशेक यदि ताबे के बरतन से करेंगे तो अच्छा रहेगा तो ताबे के बरतन का प्रियोग करें या दोने का प्रियोग करें या पत्ते के बरतन का प्रियोग करने से अच्छा रहेगा वैसे आपकी चाहप चाहने के भरतन यदि आपके पास हो तो उसका भी उपियोग आप कर सकते हैं इन 30 दिनों में आप शिवलिंग को या शिवजी की पृतिमा की आप पूजा करते हैं तो उनको रुद्राक्ष की माला अर्पित कर दीजिए और लगतार उनका अभिशेक करते रहिए और जब सावन पूर्ण हो तो अंतिम दिन दिवस जो सावन का होगा उस दिन वह रुद्राक्ष की माला आप स्वेंदी धारन कर सकते हैं इसका तेज आपकी रक्षा करेगा और अब उनके बाद जिनका है आज जनब दिर महीने बहुत अच्छे हैं आपको घूमने पिरने को मिलेगा अच्छी जगह आपका अस्तान अंतुरन हो सकता है लेकिन स्वास्त को लेकर आपको बहुत ज़ादा ध्यान रखने की आउश रखता है स्वास्त कमजोर हेगा तो चिकिसे सलाज जरूर ले लीजेगा उपाए जरूर करें क्या उपाए करना है आप रोजाना मिश्री के चार दाने जब भी आप घर से निकले बहते हुए जल में परवाहित अवश्र करें और यदि घर से नहीं निकलना होता है तो दिन में किसी भी वक्त मिस्री के चार दाने किसी भी बहते हुए जल में जो घर के बाहर का हो जरूर परवाहित कर दिया कीजेगा अच्छा होगा कुल मिलाके बारा महीने अच्छे हैं भीना जरूर ज़ादा कराएंगे लेकिन परिणाम भी देंगे All the best और अब एक बात आप तक पहुँचा रहा हूं वो ये कहते हैं कि जो लोग बहुत जिग्यासू होते हैं विशेश कर जो बच्चे बहुत जिग्यासू होते हैं और अपनी जिग्यासा शांत करने के लिए बहुत मेहनत करते हैं कहीं भी जाते हैं आगे जाकर ऐसे लोग जिंदगी में बहुत उन्नती प्राप्त करते हैं तो आपका ये दिन बहुत शुब हो आपको खूब उनती प्राप्त हो इसी कामना के साथ